प्रदर्शनी महिला फुटबॉल मेंच आईए सुनते हैं आज का मुख्य समाचार रास्टी खेल दिवस के उपलक्ष में सेल आरेस्पी भी है प्रदर्शनी महिला फुटबॉल मेंच आईउजी सेल आरेस्पी के उर्जा प्रबंधन विभाव में कर्मवीर कुरुसकार वित्रन समानों आईउजी और आजादी का अमृत महस्व की कड़ी में आज के वेक्तित रास्टी खेल दिवस 2022 को चिन्हित करने के लिए 29 अगस 2022 को सेल रावर केले स्पास सयंत्र के स्पास स्टेडियम सेक्टर 6 में एक प्रदर्शनी महिला फुटबॉल मेंच का आयोजन किया गया RSP के कारेपालक निदेशक परियोजनाय श्री पी के साहू कारकरम के मुख्य अतिती थे जबकि मुख्य महाप्रबंधक TA और CSR श्री A के नायक विशिष्ट अतिती थे इस अवसर पर महाप्रबंधक प्रभारी नगर सेवा श्री पी के दास जाने माने खेल हस्तियां चात्र अभिभावक और बड़ी संख्या में खेल प्रेमी राउर केला इस अवसर में उपस्तित थे गणमानले वेक्तियों ने महान भारती हौकी खिलाडी मेजर ध्यान चंद्र को पुषपांजली अर्पित की जिनके जन्म दिन को रास्टी खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है फिर उनका खिलाडियों के साथ परिचे कराया गया जिसके बाद श्री पीके साहु ने गेंद मार कर खेल की दूसरी पारी की शुरुआत की इस अवसर पर बोलते हुए श्री साहु ने मेजर ध्यान चंद्र के कोशल मुल्यों और उपलब्दियों की सराहना की और सभी से उनकी खेल भावना का अनुकरन करने का आग्रह किया जिसने भारत को खेल के अंतरास्टी छेत्र में पहचान दिलाई उन्होंने ग्रामिन खेलों के विशेश उलिक के साथ खेल गतिविद्यों को बढ़ावा देने के लिए सेल आरेसपी द्वारा की गई पहल और विभिन्न छेत्रों में उभरती खेल प्रतिभावों को तयार करने में इसकी भूमिका पर भी प्रकाश डाला ओरिशा 11 और आरेसपी 11 के बीच यह प्रदर्शनी फुटबॉल मैच खेला गया ओरिशा 11 ने आरेसपी 11 को छे एक से हरा कर मैच के विजेता बने इस अफसर पर खिलाडियों सहित कोचो और खेल अधिकारियों को भी प्रतिक उपहार के साथ सम्मानित किया गया प्रारम में श्री एके नायक ने स्वागत भाशन पेश की जबकि सहायक प्रबंधक क्रीडा श्री रगु पाडी ने आपचारिक धन्यवाद ग्यापित किया कारक्रम का संचालन कोल्ड रोलिंग मिल के श्री अनिल मलिक द्वारा किया गया सेल रावर केला इसपास सेंद्र के उर्जा प्रबंधन विभाग के उर्जा केंद्र के वरिष्ट तकनीशन श्री सुशील बहरा को 27 अगस को विभाग में आयोजीत एक समारों में कर्मवीर पुरुसकार से समानित किया गया मुख्य महा प्रबंधक EMD श्री पीएस कन्नन ने समारों की अध्यक्षता की और पुरुसकार प्रदान किये इस अवसर पर विभाग के अन्यवरिष्ठ अधिकारी एवं कर्मचारी उपस्तित थे श्री बहरा को ब्लास्ट फर्नेस पांच स्टोव एक के शट ओफ वॉल्व को बदलने और इस्थापना के दौरान गैस सुरक्षा सुनिश्चित करने में उनके योगदान के लिए समानित किया गया कारक्रम का संचालन सहयाग प्रवंधक कार्मिक आरेम सीएम और एमपीसी सुश्री पूजा रावद्वारा किया गया आजादी का अमरित महसाव समारोह के उपलक्ष में सेल रावर के लाइसपास सहयंत्र ओडिशा के कुछ प्रतिष्ठित व्यक्तियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तूत कर रहा है आज के व्यक्तित्व हैं सामन्त माधाव चंद्र रावतराय वर्ष 1827 में सामन्त माधाव चंद्र रावतराय के नेत्रित्व में तपनगड के लोगों ने अंग्रेजों के दमनकारी शासन के खिलाफ उन्हें लगान देने से इंकार कर आवाज उठाई ब्रिटिश अधिकारियों ने तपनग के दल बहरा को बकाया किराय तुरंट चुकाने और खोरदा की अदालत में आत्म समर्पन करने के लिए एक अंतिम चेतावनी भेजा जब दल बहरा माधाव चंद्र ने अंतिम चेतावनी पर ध्यान नहीं दिया तो लेफ्टिनेन करनल हाई कोट ने जून 1827 को तपनग के पास खंड गोड़ा के युद्धि के मैदान में ब्रिटिश सेना के एक दल के साथ तपनग की और प्रस्थान किया तल बहरा को बाद में अंग्रेजों के सामने आत्मसमर्पन करना पड़ा और बाद में उन्हें माफ कर दिया गया इसी के साथ ही आज के हिंदी समाचारिये समापत होते हैं नमस्कार झाल